हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से Rudra Nursing Express में हार्दिक स्वागत है। आज का हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक ओबीजी में आज हम लोग multiple pregnancy के बारे में डिस्कशन करेंगे। हम इस वीडियो में जानेंगे कि multiple pregnancy की क्या डेफिनेशन होती है, twins pregnancy क्या होता है, twins pregnancy के क्या टाइप्स होते हैं, कॉजेज़ क्या क्या होते हैं, साइन एंड सिम्टम्स क्या क्या देखने को मिलते हैं, कैसे इनका डायग्नोसिस किया जाता है, क्या क्या इनके कॉम्प्लिकेशन है। कंप्लीट कॉन्सेप्ट आपको इस वीडियो में समझने को मिलेगा। यदि आप इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर लें, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और जो भी व्यूअर्स इस चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं, चैनल को एक बार एनालाइज जरूर करें। यदि मेरे द्वारा बनाए गए कंटेंट आपको अच्छे लगते हैं, मेरे लैंग्वेज आपको बिल्कुल ईजी लगती है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कर लें ताकि आप सभी को हमारे nursing से रिलेटेड वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं multiple pregnancy, इसकी डेफिनेशन क्या है। तो development of two or more fetus in the uterus is known as multiple pregnancy. ठीक है, क्या कहना चाहता है याद रखिएगा, जब यूट्रस में आपके गर्भाशय में दो या दो से अधिक फीटस का डेवलपमेंट हो रहा हो, विकास हो रहा हो, तो ये कंडीशन क्या कहलाती है, multiple pregnancy कहलाती है, राइट। चलिए, on the basis of number of fetus, ठीक है, यानी कि फीटस की संख्या के आधार पर multiple pregnancy जो है फॉलोइंग टाइप्स के हो सकते हैं। सबसे पहला हमारा है टू फीटस, यानी कि जब हमारे यूट्रस में दो बच्चे पल रहे हों, दो बच्चे जो है डेवलपमेंट कर रहे हैं, तो उनको क्या हम कहते हैं, twins कहते हैं, राइट। सबसे मोस्ट कॉमन टाइप होता है, याद रखिएगा। तीसरा कंडीशन हो सकती है कि तीन फीटस हो, ठीक, तो वो कंडीशन ट्रिपलेट कहलाती है। अगर चार फीटस पल रहे हों, डेवलपमेंट हो रहा हो उनका, तो उनको हम क्या कहेंगे, क्वाड्रुपलेट कहते हैं, राइट। यदि यूट्रस में पांच बच्चों का विकास हो रहा हो, फाइव फीटस का डेवलपमेंट होता हो, तो उस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, क्विंटुप्लेट्स कहते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं twins pregnancy. तो twins pregnancy क्या होती है, development of two fetus in the uterus, ठीक है। जब गर्भाशय में दो बच्चों का विकास हो रहा होता है तो उस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, twins pregnancy कहते हैं। क्या कहते हैं, twins pregnancy कहते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बताया था, जो twins pregnancy वाला जो केस होता है वो मोस्ट कॉमन केस है, ज़्यादातर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। इसका रेशियो क्या होता है, 80:1 इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। 80:1 का मतलब क्या होता है, याद रखिएगा। अगर 80 महिलाएं pregnant है तो 80 में से एक ऐसा केस आपको मिल जाएगा, किसका, twins pregnancy का केस मिल जाएगा। क्लियर है। चलिए अब हम बात करते हैं twins pregnancy के टाइप्स। तो कौन कौन से टाइप्स होते हैं, दो टाइप होते हैं, monozygotic twins और dizygotic twins, राइट। चलिए तो सबसे पहले हम बात करते हैं monozygotic twins की, ठीक है। तो याद रखिएगा इसको हम आइडेंटिकल twins या यूनिओव्यूलर twins के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। इसकी डेफिनेशन क्या होगी, when one egg, ठीक है, जब एक अंडा फर्टिलाइज टू वन स्पर्म, ठीक है, जब एक अंडा एक स्पर्म से फर्टिलाइज हो जाता है तो उसको हम क्या कहते हैं, monozygotic twins कहते हैं। जैसे कि आप फिगर में भी समझ सकते हैं। देखिए ये क्या हमारा एक स्पर्म है और एक हमारा एग है, ठीक। दोनों जब फ्यूज हो जाएंगे तो क्या बनेगा, जायगोट बनेगा। जायगोट then split हो जाता है दो हिस्सों में, ठीक है। तो ऐसे जो है हमारा आइडेंटिकल twins का फॉर्मेशन होता है, राइट। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है, 1/3 या 33% monozygotic twins occur of total case of twin pregnancy. अगर हम twin pregnancy की बात करते हैं तो टोटल केस का याद रखिएगा 1/3 जो है मोनोजाइगोटिक twins होते हैं, ठीक है। 33% कह लो या 1/3 कह लो, ठीक है। तो टोटल twin pregnancy की अगर हम बात करते हैं तो उसमें 33% हिस्सा जो है मोनोजाइगोटिक twins का हो सकता है, राइट। चलिए नेक्स्ट हमारा पॉइंट है, इंपॉर्टेंट है, they are sex, ठीक है, इनका लिंग, physical and mental characters are same, ठीक है। इनके शारीरिक जो बनावट होती है, मानसिक जो विशेषताएं होती हैं, उनका जो लिंग होता है सेम होता है। कैसा होगा, बिल्कुल इक्विवेलेंट होगा, राइट। चलिए अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ monozygotic twins की, ठीक है। मोनोजाइगोटिक twins कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला हमारा डाइकोरियोनिक डाईएमनियोटिक twins pregnancy, ठीक है। याद करने का ट्रिक याद रखिएगा, पहला जो है मैंने आपको क्या बताया था, डाइकोरियोनिक डाईएमनियोटिक, यानी कि याद रखिएगा दीदी, क्या याद रखोगे आप, दीदी ट्रिक याद रखना है, तो इससे जो है आपको याद रहेगा, ठीक है। तो दी का मतलब क्या हो जाएगा, डाइकोरियोनिक, फिर दोबारा जो दी आया उसका मतलब क्या हो जाएगा, डाईएमनियोटिक, राइट। चलिए तो इसका मतलब क्या होता है, form during cleavage in morula stage 1 to 3 days, ठीक है। यानी कि जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है, जायगोट बनता है, जायगोट के 1 से 3 दिन बाद यानी कि मोरुला स्टेज में जब क्लीवेज होता है, डिवीजन्स होते हैं, तो उस कंडीशन में जो है डाइकोरियोनिक डाईएमनियोटिक आपका twin pregnancy होगा, ठीक है। याद रखिएगा इस केस में आपको, यानी कि दीदी के केस में याद रखिएगा दो जो है आपको कोरियोनिक सेक, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, जिस पर मैं गोला कर रहा हूँ, इस पर थोड़ा आप ध्यान देना। दो कोरियोनिक सेक बनेंगे, दो एमनियोटिक सेक बनते हैं आपके, ठीक है। दो प्लासेंटा होंगे इसमें, ठीक, दो तो फीटस रहेंगे हमारे और दो अम्बिलिकल कॉर्ड रहेंगे अलग अलग, राइट। चलिए नेक्स्ट हमारा टाइप है मोनोकोरियोनिक डाईएमनियोटिक twins pregnancy, ठीक है। यानी कि इसको शॉर्ट में हम लोग क्या कहेंगे, ट्रिक में याद रखिएगा मोदी कहेंगे। क्या कहेंगे, मोदी ट्रिक याद रखना, तो आपको जो है ये टाइप याद रहेगा। यानी कि एमओ से क्या होगा हमारा, मोनोकोरियोनिक हो जाएगा और डी का मतलब डाईएमनियोटिक हो जाएगा, ठीक है। तो form during cleavage in blastocyst. अब मोरुला के बाद में जब ब्लास्टोसिस्ट स्टेज आती है, ठीक है, तो उस कंडीशन में क्या होता है, 8 से 13 दिन, यानी कि 8 से 13 दिन लग जाते हैं ब्लास्टोसिस्ट बनने में। तो उस समय जब क्लीवेज होता है, ठीक है, तो उस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, मोनोकोरियोनिक डाईएमनियोटिक twins pregnancy कहते हैं। क्लियर है। और सबसे याद रखिएगा मोस्ट कॉमन टाइप होता है ये, ठीक। चलिए अब इसमें भी आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट है याद रखना, जिस पर मैं गोला कर रहा हूँ। इसमें आपको एक जो है कोरियोनिक सेक देखने को मिलेगा, दो एमनियोटिक सेक होते हैं, वन प्लासेंटा होगा, दो फीटस तो हमारे रहेंगे ही रहेंगे, ठीक, और दो अम्बिलिकल कॉर्ड्स होंगे। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट हमारा टाइप है मोनोकोरियोनिक मोनोएमनियोटिक, ठीक है, twins pregnancy यानी कि मोमो, ठीक, क्या याद रखेंगे, मोमो याद रखेंगे, ठीक। फॉर्म ड्यूरिंग इम्प्लांटेड ब्लास्टोसिस्ट, ठीक, 8 to 13 days, यानी कि 8 से 13वें दिन की अगर हम बात करते हैं जब हमारा ब्लास्टोसिस्ट, ठीक है, यूट्रस में इम्प्लांट हो जाता है, ठीक, और उनमें डिवीजन जब स्टार्ट होने लगता है तब याद रखिएगा मोनोकोरियोनिक मोनोएमनियोटिक twins pregnancy बनती है, राइट। चलिए अब इसमें भी आपको याद रखना है जिस पर मैं गोला कर रहा हूँ, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें याद रखिएगा एक कोरियोनिक सेक होगा आपका, एक एमनियोटिक सेक होगा, दो फीटस तो हमारे रहेंगे ही रहेंगे और दो अम्बिलिकल कॉर्ड्स रहेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा टाइप है कंजुगेटेड twins, ठीक है। तो कंजुगेटेड का मतलब याद रखिएगा, कंजुगेटेड का मतलब होता है मिलना, ठीक है, संयुग्मन हिंदी में कहते हैं इसको, राइट, ठीक है। चलिए तो when embryonic disc form in blastocyst, ठीक है, याद रखिएगा जो ब्लास्टोसिस्ट होता है, ठीक है, जैसे मान लीजिए ब्लास्टोसिस्ट है, ठीक, उनके और जो ये अंदर से जो खोखला होता है तो उसको हम क्या कहते हैं, ब्लास्टोसील कहते हैं, ठीक है। कहीं भी अगर सील वर्ड है तो उसका मतलब क्या है, कैविटी लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है। तो जो ब्लास्टोसील होता है हमारा, उसमें क्या है, एम्ब्रियोनिक डिस्क का जब फॉर्मेशन होता है, इस टाइप का एम्ब्रियोनिक डिस्क का जब फॉर्मेशन होता है तो उस कंडीशन में जो है आपके कंजुगेटेड twins बनते हैं, ठीक है। वेरी रेयर केस, बहुत ही रेयर केस हो सकता है, ठीक। फॉलोइंग एबनॉर्मेलिटीज में अकर, इसमें जो है कंजुगेटेड twins में आपको बहुत सी एबनॉर्मेलिटीज देखने को मिलेंगी। चलिए तो एक एक करके समझते हैं हम लोग। तो सबसे पहले हम बात करते हैं थोरेकोपेगस, ठीक है। याद रखिएगा अगर कहीं पेगस वर्ड हो जाता है तो उसका मतलब क्या होता है, ज्वाइंट या कंजुगेशन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, देखिए थोरेकोपेगस में क्या होता है, जो आपका चेस्ट होता है, थोरेको मतलब क्या होता है, चेस्ट होता है। तो यहाँ पे दो बच्चों को जो चेस्ट होगा वो आपस में क्या होंगे, कंबाइन होंगे, जुड़े होंगे, तो उस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, थोरेकोपेगस कहते हैं। जैसे कि आप ये फिगर में भी समझ सकते हैं, ये हमारी कंडीशन है, थोरेकोपेगस है, ठीक। नेक्स्ट क्या हमारा सिफेलोपेगस, ठीक है। सिफेल का मतलब क्या होता है, हेड, यानी कि यहाँ पे जो है joint at the head sharing a single skull, ठीक, यानी कि यहाँ पे हेड जो होंगे बच्चों के इस प्रकार ज्वाइंट होते हैं कि एक आपको केवल खोपड़ी नजर आएगी, यानी कि एक जो है सिंगल स्कल आपको नजर आएगा, ठीक। अपर बॉडी जो है वो फ्यूज होगी इसमें, ठीक, जैसे कि आप ये कप फिगर देखिए यहाँ पे, ये कंडीशन हमारी क्या कहलाती है, सिफेलोपेगस कहलाती है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे सिंगल स्कल है, ठीक है, क्या है, सिंगल स्कल है। वो क्यों है सिंगल स्कल, क्योंकि यहाँ पे हेड जो है वो इस प्रकार ज्वाइंट हुए हैं कि जो स्कल है वो सिंगल देखने में बिल्कुल लगता है, ठीक है। और अपर बॉडी कैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये अपर बॉडी कैसी हमारी फ्यूज है, राइट। चलिए नेक्स्ट हमारा टाइप है ऑम्फेलोफेगस, ठीक है, when both fetus conjugate with anterior abdominal wall, ठीक है, एंटीरियर यानी कि आगे वाले, अगर हम एंटीरियर एब्डोमिनल वॉल की बात करते हैं, दोनों जब जुड़े हुए एंटीरियर वॉल से, तो वो कंडीशन क्या कहलाती है हमारी, ओम्फेलोपेगस कहलाती है, ठीक है, जैसे कि आप फिगर से भी समझ सकते हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट हमारा टाइप है रैचीपेगस, ठीक है, तो रैचीपेगस में क्या होता है, joint back to back along the length of spine, ठीक है, यानी जब दोनों बच्चों की पीठी अलोंग यानी जितनी स्पाइन का जो साइज है, यानी पूरे स्पाइन के अंतर्गत अगर हम बात करते हैं, अगर पूरी स्पाइन जो है पीठी दोनों आपस में जुड़ी हैं तो वो कंडीशन क्या कहलाएगी आपकी, रैचीपेगस कहलाएगी। जैसे कि आप ये फिगर से भी समझते हैं, ये कंडीशन हमारी क्या है, रैचीपेगस। देखिए यहाँ पे दोनों जो उसकी बैक है वो अलोंग the spine जो है आपस में जुड़ी हुई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा टाइप है पैरापेगस डाइप्रोसोपस। क्या है, पैरापेगस डाइप्रोसोपस, ठीक है, इसमें क्या होता है, टू फेसेस लेटरली फ्यूज, ठीक है, यहाँ पे आपके जो दोनों जो फेस होते हैं वो लेटरली फ्यूज होंगे, ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पे फिगर में भी समझ सकते हैं, ये देखिए क्या ये दोनों जो फेस हैं, ठीक है, ये आपस में देखिए फिगर फेस जो है दोनों लेटरली फ्यूज है, तो वो कंडीशन क्या कहलाती है आपकी, पैरापेगस डाइप्रोसोपस कहलाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा टाइप है पैरापेगस डाइसेफेलस, ठीक है, क्या है, पैरापेगस डाइसेफेलस, ठीक है, तो having a two heads and sharing a single body, ठीक, आपको यहाँ पे देखिए फिगर से भी समझ सकते हैं, यहाँ पे क्या है, दो हेड आपस में ज्वाइंट होंगे लेकिन उनकी जो नीचे की जो बॉडी होगी वो सिंगल बॉडी है। देखिए यहाँ पे क्या सिंगल बॉडी है, ठीक। चलिए नेक्स्ट हमारा टाइप है क्रेनियोपेगस, ठीक है, तो क्रेनियोपेगस कंडीशन क्या होती है, टू हेड फ्यूज, जब दोनों सिर आपस में फ्यूज हों, ठीक है, जैसे कि आप ही देख रहे हैं फिगर में, ये क्या हमारा क्रेनियोपेगस है, राइट। चलिए नेक्स्ट हमारा टाइप है पायोपेगस, ठीक है, तो पायोपेगस का मतलब क्या होता है, जब दोनों बटक आपस में फ्यूज हों, ठीक है, दोनों बच्चों के जो बटक होते हैं जब आपस में फ्यूज हों तो वो कंडीशन क्या कहलाती है, पायोपेगस कहलाती है, ठीक है। देखिए फिगर में समझिए, ये कंडीशन क्या हमारी पायोपेगस है, दोनों बच्चों के जो बटक है आपस में फ्यूज है, राइट। चलिए नेक्स्ट हमारा टाइप है ईस्टियोपेगस, ठीक है, तो ईस्टियम आपने देखा होगा पेल्विक रीजन में ईस्टियम बोन पाई जाती है। जब ईस्टियम आपस में कॉडल जो पार्ट होता है बच्चे का, अगर वो दोनों आपस में फ्यूज हो तो ये कंडीशन क्या कहलाती है, ईस्टियोपेगस कहलाती है। फिगर से भी आप समझ सकते हैं, ये देखिए ये कंडीशन हमारी कहलाती है ईस्टियोपेगस कहलाती है, क्लियर है। चलिए अब हम बात करेंगे डाइजाइगोटिक twins की, ठीक है, तो याद रखिएगा डाइजाइगोटिक ट्विन को हम फ्रेटर्नल twins या बाइनोकुलर twins के नाम से भी जानते हैं, राइट। चलिए तो इसकी डेफिनेशन क्या हो जाएगी, when two eggs, ठीक है, जब दो अंडे are fertilized by two different sperms, ठीक है, जैसे कि आप फिगर में भी समझ सकते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है, ये हमारा एक एग ये हो गया, दूसरा एग ये हो गया, ठीक है, और ये क्या है, दोनों एग जो है अलग अलग स्पर्म के द्वारा आपस में फर्टिलाइज हो रहे हैं, तो ये कंडीशन क्या कहलाती है हमारी, डाइजाइगोटिक twins कहलाती है, ठीक। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है share averagely 50% of their genes and their Blood types and sex can be either same और डिफरेंट, ठीक है। यहाँ पे जो है क्या होता है, जीन्स का 50% जो है आपस में शेयरिंग होती है, ठीक। और दूसरी बात क्या होती है, इनका तो ब्लड टाइप्स है, सेक्स की अगर हम बात करते हैं तो ये सेम हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं, जबकि हमने मोनोजाइगोटिक twins में आपको क्या बताया था, पूरा पूरा सेम होगा, ठीक है। Each embryo implants in womb separately, यानी कि यहाँ पे क्या होता है, देखिए वहाँ पे जब फर्टिलाइजेशन हुआ था तो जायगोट बना था, जायगोट जब है डिवाइड हो जाता है, ठीक है, तो दो हिस्सों में twins का फॉर्मेशन होता था, तो उसको हम मोनोजाइगोटिक twins कहते थे। यहाँ पे क्या होता है, दोनों जायगोट जो है, ठीक, ये अलग अलग जो है इनका डेवलपमेंट होगा, ठीक, टू एम्ब्रियो बनाएंगे और ये अलग अलग जो है यूट्रस में इम्प्लांट हो जाएंगे, क्लियर। चलिए नेक्स्ट हमारा पॉइंट है separate placenta and separate amniotic sac are form. यहाँ पे बच्चे का अलग प्लासेंटा का फॉर्मेशन होगा, अलग जो है यहाँ पे आपको एमनियोटिक सेक देखने को मिलेगा, राइट। चलिए नेक्स्ट हमारा पॉइंट है 2/3 या 66% dizygotic twins occur of total case of twin pregnancy. अगर हम twins pregnancy की बात करते हैं तो कुल twin pregnancy का 66% या 2/3 जो है आपको डाइजाइगोटिक twins देखने को मिल सकता है। बिल्कुल समझ आ गया। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग कॉजेज ऑफ multiple pregnancy, ठीक है। multiple pregnancy होने के क्या क्या चांसेस हो सकते हैं। तो सबसे पहला क्या हमारा ओल्डर एज, ठीक है, यानी कि कोई भी ऐसी महिला है, women older than 30 have a greater chance of multiple conception, यानी कि कोई भी ऐसी हमारी महिला है, ठीक है, जो 30 से ज़्यादा है, 30 से ज़्यादा इनकी उम्र हो गई है, ठीक है। बहुत सी ऐसी महिला सोचते हैं कि हम जो है लेट pregnant होना चाहते हैं, ठीक है। जैसे कि आपने देखा भी होगा काफ़ी एक्ट्रेस जो बॉलीवुड एक्ट्रेस हैं, ठीक है, काफ़ी जो पैसे वाले हैं, उनकी एक मेंटेलिटी रहती है, ठीक है, कि हम मतलब जो है लेट में बच्चा करेंगे, ठीक है। तो जो 30 या उससे ज़्यादा जिनकी उम्र होती है उनमें जो है ये आपको multiple pregnancy देखने को मिल सकती है, राइट। चलिए नेक्स्ट हमारा heredity, a family history of multiple pregnancy. अगर मान लीजिए आपके माता पिता हैं या आपके कोई बहन है, ठीक है, उनमें अगर multiple pregnancy का केस देखने को मिला है तो उसकी जो नेक्स्ट जनरेशन जो होगी उसमें भी आपको multiple pregnancy के चांसेस बढ़ जाते हैं, राइट। चलते नेक्स्ट ये हमारा पॉइंट है मल्टी ग्रेविडा, ठीक है। मल्टी ग्रेविडा कॉज भी हो सकता है। मल्टी ग्रेविडा का मतलब क्या है, हैविंग 5 और मोर pregnancy, ठीक है, यानी कि जब 5 या 5 से अधिक बार कोई भी महिला pregnant हुई हो तो उस कंडीशन में जो है आपको multiple pregnancy देखने को मिल सकती है, राइट। चलिए नेक्स्ट हमारे क्या है, रेस। अगर हम प्रजाति की बात करते हैं, रेस की बात करते हैं, तो याद रखिएगा अफ्रीकन अमेरिकन लोग जो होते हैं, जो महिलाएं होती हैं, उनमें multiple pregnancy की संभावना बहुत ज़्यादा होती है, जबकि एशियन या नेटिव अमेरिकन के जो महिलाएं होती हैं उनमें multiple pregnancy ना के बराबर या बहुत ही कम देखने को मिलेगी, राइट। चलिए नेक्स्ट क्या हमारा ओव्यूलेशन स्टिमुलेशन मेडिसिन, ठीक है। कुछ हमारी जो महिलाएं होती हैं अंडे को उत्सर्जन करने के लिए जो है कुछ मेडिसिन्स का यूज़ करती है। तो ये जो मेडिसिन्स होती हैं जैसे आपका क्लोमीफेन हो गया, ठीक है, क्लोमीफेन सिट्रेट है, FSH हो गया, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स हो गया, ये क्या करते हैं, ये ओव्यूलेशन को स्टिमुलेट करते हैं, ठीक है। जब ओव्यूलेशन स्टिमुलेट होगा तो निश्चित है कि मल्टीपल जो आपकी pregnancy है उसकी संभावना काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी, ठीक। नेक्स्ट क्या हमारा IVF technique, ठीक है। तो IVF technique का आजकल हम लोग महिलाएं जो यूज़ करते हैं जिनके बच्चे नहीं होते हैं वो लोग क्या करते हैं, IVF technique का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो IVF technique में क्या होता है, इसमें जो हम लोग कुछ ओव्यूलेशन स्टिमुलेशन मेडिसिन का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो हम देख रहे हैं कि अभी मैंने आपको बताया भी था कि जब हम किसी प्रकार की ओव्यूलेशन स्टिमुलेशन मेडिसिन का यूज़ करते हैं तो उस कंडीशन में क्या है, multiple pregnancy की जो संभावना है वो पॉसिबिलिटी क्या है, बढ़ जाती है। वैसे ही यहाँ पे IVF technique में भी इसका यूज़ कर रहे हैं तो इसलिए यहाँ पे भी जो है multiple pregnancy के चांसेस बढ़ जाते हैं, राइट। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग साइन एंड सिम्टम्स की। तो सबसे पहले हम बात करेंगे साइन की। तो सबसे जो multiple pregnancy होती है उसके क्या चिन्ह होते हैं, क्या ऐसे कंडीशन उत्पन्न हो सकती है कि हाँ आपको जो है multiple pregnancy है, ठीक है, क्या क्या साइंस देखने को मिल सकते हैं। तो सबसे पहले क्या, fetal movement is more than one area. अगर आप जो है एब्डोमिनल एग्जामिनेशन करेंगे, ठीक है, एक्सटर्नली, तो आप देखेंगे कि फीटल का जो मूवमेंट हो रहा है वो एक जगह किसी पर्टिकुलर एरिया में ना होकर जो है अलग अलग एरिया में जब हो तो समझ जाइए कि वहाँ पे multiple pregnancy की चांस है ज़्यादा, ठीक। नेक्स्ट क्या है, fundal height is greater than gestational age, ठीक है। गेस्टेशनल एज क्या होती है, संभावित तिथि, यानी कि आपके डिलीवरी की जो संभावित तिथि होती है उसको हम गेस्टेशनल एज कहते हैं। फंडल हाइट क्या होती है, याद रखिए फंडल हाइट क्या होती है, प्यूबिक बोन से लेके आपके यूट्रस के टॉप तक की जो हाइट होती है उसको हम क्या कहते हैं, फंडल हाइट कहते हैं, ठीक है। तो फंडल हाइट अगर गेस्टेशनल एज से ज़्यादा है, ठीक है, तो उस कंडीशन में भी multiple pregnancy के चांसेस हो सकते हैं ज़्यादा, ठीक। चलो नेक्स्ट क्या है, the baby bump is measuring larger than expected, ठीक है। अगर बेबी का जो बम्प होता है, जो बटक होता है, वो नॉर्मल की तुलना में कुछ ज़्यादा साइज उसका लार्ज समझ में आता है, तो इस कंडीशन में भी जो है multiple प्रेगनेंसीज के चांस बढ़ जाते हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट क्या है, एब्डोमिनल साइज is more, ठीक है। अगर हमारी मदर है उसका एब्डोमिनल का जो साइज है एब्डोमेन का वो ज़्यादा है, ठीक है, तो इससे भी हमें पता लग सकता है कि हो सकता है शायद multiple pregnancy की केस हुई है, ठीक। नेक्स्ट क्या हमारा, गेनिंग वेट क्विकली, बहुत जल्दी से जो है वजन का बढ़ जाना, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, having high level of HCG, ठीक है, यानी कि HCG hormone क्या होता है, pregnancy हार्मोन कहलाता है, ठीक है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है, ह्यूमन कोरियोनिक गोनेडोट्रोपिन। जब HCG level का हमारे ब्लड में काफ़ी ज़्यादा का लेवल हो जाए तो ये कंडीशन किसको शो करती है, multiple pregnancy को शो करती है, ठीक। नेक्स्ट क्या है, alpha fetoprotein made by the fetus liver. यदि फीटस के लीवर के द्वारा अल्फा फीटोप्रोटीन का फॉर्मेशन हो रहा है तो ये भी जो है किसको इंडिकेट करेगा? multiple pregnancy को इंडिकेट करेगा, राइट। चलिए नेक्स्ट क्या है, having more than one fetal heart on a fetal Doppler. जैसे कि आप ये फिगर में देख रहे हैं, ये क्या हमारे फीटल डॉपलर एक मशीन होती है, इक्विपमेंट होती है, इसके द्वारा अगर आप फीटल की हार्ट जब सुनते हैं तो एक से ज़्यादा आपको सुनाई देता है, ठीक है। तो ये कंडीशन भी जो है multiple pregnancy को इंडिकेट करेगा, राइट। चलिए अब हम बात कर लेते हैं सिम्टम्स की, ठीक है। तो क्या क्या इनके सिम्टम्स हो सकते हैं, क्या क्या लक्षण देखने को मिल सकते हैं। मोर नौसिया एंड वॉमिटिंग, ठीक है। नॉर्मल pregnancy की तुलना में यहाँ आपको ज़्यादा नौसिया और वॉमिटिंग देखने को मिलेगी, ठीक है। फैटिक, थकान ज़्यादा महसूस होगी, ठीक है। ब्रेस्ट में जो है टेंडरनेस रहेगा, ठीक। फ्रिक्वेंट यूरिनेशन, बार बार जो है पेशाब त्यागने की इच्छा होती है ज़्यादा, ठीक। इंक्रीज एपेटाइट, बहुत ज़्यादा भूख लगती है। मॉर्निंग सिकनेस, ठीक, देखने को मिलेगी आपको। नेक्स्ट क्या हमारा इडिमा इन लेग्स, ठीक है, यानी कि पैरों में जो है आपको सूजन देखने को मिलती है। शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, जो सांसें होती है वो छोटी छोटी रहेंगी आपकी, ठीक है। कॉन्स्टिपेशन आपको देखने को मिलेगा, एनीमिया देखने को मिलेगा, ठीक है। फैंटिंग देखने को भी मिल सकता है। फैंटिंग क्या होता है? मूर्छा कहते हैं उसको, ठीक। चलिए बात कर लेते हैं हम लोग डायग्नोसिस की, ठीक है। तो कैसे इसको डायग्नोसिस करते हैं और कंफर्मेशन देते हैं कि हाँ व्यक्ति को जो है multiple pregnancy है। तो सबसे पहले तो हम हिस्ट्री कलेक्शन करते हैं, फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे, ठीक है। इसके बाद जो हम लोग इंटरनल एग्जामिनेशन करते हैं, ठीक, अल्ट्रासोनोग्राफी हो गया, एक्सरे हो गया। नेक्स्ट हमारा क्या है, मैटरनल सीरम टेस्ट, ठीक है। तो मैटरनल सीरम टेस्ट में जैसे कि अभी आपको मैंने बताया था कि अगर फीमेल के ब्लड में HCG का लेवल जब ज़्यादा हो जाता है नॉर्मल की तुलना में, ठीक है, तो ये कंडीशन जो है किसको इंडिकेट करेगा, multiple pregnancy को इंडिकेट करेगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्या हमारा अल्फा फीटोप्रोटीन, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया था, ठीक है, जब फीटस का लीवर, ठीक है, फीटस का जो जिगर होता है, जो लीवर होता है, यदि ये अल्फा फीटोप्रोटीन का फॉर्मेशन करने लग जाए, ठीक है, तो ये कंडीशन किसको इंडिकेट करेगा, multiple pregnancy को इंडिकेट करेगा, राइट। चलिए बात कर लेते हैं इफेक्ट्स या कॉम्प्लिकेशंस की। अगर इसका प्रॉपर तरीके से ट्रीटमेंट ना किया जाए तो multiple pregnancy की क्या क्या जटिलताएं आपको देखने को मिल सकती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फीटल कॉम्प्लिकेशन, ठीक है, यानी कि बच्चे में क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस उत्पन्न हो सकते हैं। तो सबसे पहले क्या है, प्रीटर्म बेबी, यानी कि समय से पहले जो है बेबी का बर्थ होना, उसका जन्म होना, ठीक है, तो इसको हम प्रीटर्म बेबी कहते हैं, ठीक। नेक्स्ट क्या है हमारा इंट्रायूट्रिन ग्रोथ रिटार्डेशन, ठीक है, यानी कि गर्भ के अंदर जो है बच्चे का जो ग्रोथ हो रहा है वो प्रॉपर तरीके से नहीं हो पा रहा है, अमंदन हो चुका है, रुक चुका है, डिक्रीज हो गया है, ठीक है, तो वो कंडीशन क्या कहलाती है हमारा intra uterine growth retardation, short में इसको IUGR भी कहते हैं, राइट। नेक्स्ट क्या है, intra uterine death of one fetus, दो में से किसी एक बच्चे का जो है डेथ हो जाना गर्भ के अंदर, तो वो कंडीशन क्या कहलाती है हमारी intra uterine death of one fetus कहलाता है। नेक्स्ट क्या हमारा कंजुगेटेड twins, जैसे मैंने आपको बताया था, जब दो twins की बॉडी का कोई भी पार्ट आपस में फ्यूज होता है या जुड़ जाता है तो वो कंडीशन क्या कहलाती है, कंजुगेटेड twins कहलाती है, ठीक। चलिए अगला क्या हमारा कंजेनाइटल मैलफॉर्मेशन, ठीक है, यानी कि जन्मजात ही कोई विकृति उत्पन्न हो रही है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, respiratory distress syndrome. Respiratory distress syndrome में क्या होता है, यहाँ पे जो एल्विलाई होती हैं बच्चे की, जो लंग्स की एल्विलाई होती है, उनका डेवलपमेंट प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाता है। क्यों नहीं हो पाता है? क्योंकि उनमें सर्फेक्टेंट जो एक प्रोडक्ट होता है, केमिकल प्रोडक्ट, उनकी कमी होती है, ठीक है, इसीलिए जो है वहाँ पे एल्विलाई का फॉर्मेशन नहीं हो पाता है। नेक्स्ट क्या हमारा ट्विन ट्विन ट्रांसफ्यूजन सिंड्रोम, ठीक है। चलिए अब हम बात करेंगे मैटरनल कॉम्प्लिकेशंस, यानी कि माँ में जो है हमारी जो मदर है उनमें क्या क्या जटिलताएं देखने को मिल सकती हैं। तो सबसे पहला हमारा है सीवियर एनीमिया, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो है ब्लड लॉस काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, तो उस कंडीशन में जो है आपको काफ़ी ज़्यादा एनीमिया, सीवियर एनीमिया जो है देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट क्या है, प्रीएक्लेम्सिया देखने को मिलेगी। प्रीएक्लेम्सिया में क्या होता है, जो ब्लड प्रेशर होता है वो काफ़ी हाई होता है, ठीक है, आपकी यूरिन में जो है प्रोटीन उत्सर्जित होगी, बाहर निकलेगी, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा स्पॉन्टेनियस एबॉर्शन, अपने आप जो है यहाँ पे एबॉर्शन हो सकता है, ठीक। मल प्रेजेंटेशन, ठीक है, हम जानते हैं कि मल प्रेजेंटेशन का मतलब क्या होता है। नॉर्मली जो सबसे आइडियल प्रेजेंटेशन माना जाता है वो क्या होता है हमारा वर्टेक्स, यानी कि हेड के थ्रू बेबी का बाहर निकलना, ठीक है। मल प्रेजेंटेशन का मतलब क्या होगा, वर्टेक्स को छोड़कर कोई भी पोजीशन हो, ठीक है, चाहे वो आपका ब्रीच हो या शोल्डर पोजीशन हो, ठीक है, या बटक पोजीशन हो, या आपका कोई ट्रांसवर्स हो, या कोई ऑब्लिक पोजीशन, ठीक है, तो ये कंडीशन क्या कहलाती है हमारी, मल प्रेजेंटेशन कहलाता है। नेक्स्ट क्या हमारा एंटीपार्टम हीमोरेज, ठीक है, एंटीपार्टम हीमोरेज से मतलब क्या है, बिफोर pregnancy जो है ब्लीडिंग होना एंटीपार्टम कहलाएगा आपका, राइट। नेक्स्ट क्या हमारा परप्यूरियल सेप्सिस है, ठीक, सब इन्वोल्यूशन हो सकता है, ठीक है, लैक्टेशन फेलियर, ठीक। नेक्स्ट है हमारा पॉसिबिलिटी ऑफ सर्जरी इंक्रीज, यानी कि जो सर्जरी की संभावनाएं जो है यहाँ पे बढ़ जाती हैं, ठीक। नेक्स्ट क्या हमारा हाइपरमेसिस ग्रेविडेरम देखने को मिलेगा यहाँ पे, ठीक। प्रोलॉन्ग लेबर, जो लेबर की जो ड्यूरेशन होता है यहाँ पे वो बढ़ जाता है, ठीक है। पीरो देखने को आपको मिलेगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट हमारा है पोस्टपार्टम हीमोरेज, यानी कि आफ्टर डिलीवरी के बाद में जो ब्लीडिंग होती है उसको हम क्या कहते हैं, पीपीएच कहते हैं, राइट। चलिए आशा करता हूँ टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। टॉपिक कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताया करें। यदि आपको ये वीडियो पसंद है तो उसे लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर करें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Take care, bye bye, thank you so much.